दुदवाच शेत्र में आफ़त की बारिस ये फस्नों का भारी नुकसान किसान मुआउजे की मांग परड़े मांसून की बिदाई की समय दुदवाच शेत्र में अचानक आई भारी बारिस ने किसानों की मुस्किलें बढ़ा दी हवा और तुफान के साथ हुई इस अध्यधिक वर्सा के कारण हजारों एकड़ की फसलें खड़ी बरबाद हो गए किसानों ने शिकायत की है कि उनकी फसलें पूरे तरह से जमीन पर लेड़ चुकी है जिसे उन्हें भारी आर्थिक नुकसान हुआ किसानों को दो सितीन एकड़ तक की फसल पूरे तरह नश्ट हो गए उन्होंने इस नुकसान का आकलंकर निते हुए गंभीर बताया प्रबावित किसानों में इंद्रभान साहु, रोहित कुमार साहु, हिरालाल साहु, राकेस कुमार साहु और अन्य किसानों ने अपने सिती साजा की, जो मौवज़ की मांग कर रहे हैं, किसानों का कहना है, वे सुरू से अपनी फसल को कीटों से बचाते रहे लेकिन अचानक हुई इस भारी बारिस ने उनकी मेहनत पर पानी फिर दिया, किसानों का समू अपसासन सुचित मौवज़ी की मांग कर रहा है, अपनी समस्याओं को लेकर जन दर्शन के लिए जाने के लिए तैयारी कर रहा है समागी बिरचीव राजे इंदमंडावी